दोस्तों, आज हम आपको कला के बारे में बताएंगे। भारतीय चित्रकला का इतिहास बहुत प्राचीन है, जिसका प्रमाण उत्तर प्रदेश, मिर्ज़ापुर, भीमबेटका, पंचमढ़ी, मध्य प्रदेश, होशंगाबाद, महाराष्ट्र आदि क्षेत्रों से मिलते हैं। इन चित्रों का समय प्रागैतिहासिक युग से लेकर चौदहवीं शताब्दी तक प्राप्त हुआ है। अधिकतर गुफा चित्र लाल, सफ़ेद, काला, नीला, पीला रंग आदि मानव प्रयोग करते थे। वे अधिकतर पशु पक्षियों का शिकार, जानवरों की लड़ाई, गीत, नृत्य आदि के चित्र मिलते हैं। इसके बाद अजंता गुफाओं में की गई चित्रकारी, जो भगवान बुद्ध के जन्मोजन्तर चित्रित चित्र हैं। मुगल चित्रकला अपनी प्रसिद्धि के लिए विश्व विख्यात है। भारतीय चित्रकला को चार भागों में विभक्त किया गया है, जो निम्न प्रकार हैं। पहला है भित्ति चित्र। भित्ति चित्र के बारे में, भित्ति चित्र वह चित्र है जो दीवारों पर, गुफाओं की दीवारों पर, कंदराओं आदि पर चित्रित होते हैं। भित्ति चित्र को अंग्रेजी में म्यूरल कहते हैं, जैसे अजंता की गुफाओं के चित्र। और दूसरा है दोस्तों त्रिपट, चित्रपट है, सॉरी, दूसरा है चित्रपट। चित्रपट उसे कहते हैं जो कपड़े अथवा चमड़े के टुकड़ों पर चित्रित किए जाते हैं, जैसे कैनवास। और तीसरा है दोस्तों चित्र फलक। यह लकड़ी, पत्थर, धातुओं, ग्लास पर चित्र बनाए जाते हैं, उसे चित्रफलक कहते हैं, जैसे शीशे पर बनाए चित्र, हार्डबोर्ड पर बनाए चित्र आदि। और चौथा है लघु चित्र। लघु चित्र जो है कागज़ और पुस्तकों पर जो चित्र बनाए जाते थे उसे लघु चित्र कहते हैं, जैसे पाल, जैन, अपभ्रंश कंपनी के चित्र आदि। और दोस्तों भारतीय पवित्र ग्रंथों में भारतीय चित्रकला के उद्देश्य में देख लीजिए।
भारतीय पवित्र ग्रंथों में मानव जीवन के चार प्रयोजन बताए गए हैं। पहला है अर्थ, दूसरा है धर्म, तीसरा है काम और चौथा है मोक्ष। चित्रकला का लक्ष्य इन चारों साधनों की उपयोगिता से है। मार्कंडेय मुनि द्वारा रचित विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र में एक सूक्त व्यक्त किया गया है। कलाना प्रवर चित्र धर्म कामार्थ मोक्षदम। अर्थात चित्रकला के द्वारा इसका अर्थ धर्म, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। कला मानव जीवन के संपूर्ण साधनों में महत्वपूर्ण स्थान रखती है। मानव जीवन जीने के लिए कला की उपयोगिता, हर कला की भूमिका अहम मानी जाती है। भारतीय चित्रकला की विशेषताएँ। भारतीय चित्रकला की विशेषताएँ निम्नलिखित हैं, जिसमें से पहला है धार्मिकता। भारतीय कला का संबंध तीन चार हजार वर्षों से अपने आप को धर्म से सघन संबंध स्थापित करती है। इसी कारण धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को प्रमुख साधक बताया गया है। इसलिए भारतीय कला का जन्म ही धर्म के साथ हुआ है। दूसरा है दोस्तों कल्पना। भारतीय चित्रकला की प्रमुख विशेषता कल्पना प्रियता है तथा इसके आधार पर भारतीय कला प्रबलित हुई। कल्पना का प्रमुख रूप ब्रह्मा, विष्णु, महेश के चित्रों में दिखाई पड़ता है। अजंता में बौद्ध भिक्षुओं द्वारा बनाए गए चित्र गौतम बुद्ध की जन्मों जन्मांतर की कहानी काल्पनिकता को दर्शाती है। तीसरा है प्रतीकात्मकता। भारतीय कला चिन्हों, प्रतीकों जैसे ओम, स्वास्तिक, चक्र, वृक्ष, मुकुट, सिंहासन, कलश, लक्ष्मी आदि प्रतीकों का विशेष स्थान रहा है। प्रतीक कला की भाषा होती है। चौथा है अलंकारिकता। भारतीय कला अलंकारिक प्रधान है क्योंकि भारतीय कलाकार सत्यम शिवम के साथ सुंदरम की कल्पना की है। जैसे कमल के समान नेत्र, चंद्र के समान मुख, चंचु के समान नासिका। राजपूत मुगलों चित्रों में हाथियों में फूल पत्तियों, पशु पशु पक्षियों तथा अलंकरण मिलता है। पांचवा है आदर्शवादिता। भारतीय चित्रकार यथार्थ की अपेक्षा आदर्श में ही चित्रण करता है। वह जैसा देखता है वैसा ही चित्रण न करके जैसा होना चाहिए, जैसे राजा को आदर्श राजा के रूप में, प्रेमी को आदर्श प्रेमी के रूप में, बुद्ध को ज्ञान देने वाले के रूप में चित्रित करना कलाकारों के प्रेरणा स्रोत रहे हैं। छठा है रेखा तथा रंग।
भारतीय चित्रकला रेखा प्रधान मानी जाती है। रेखा द्वारा गोलाई, परिक्षेप, परिप्रेक्ष्य आदि सभी कुछ प्रदर्शित हैं। आकृतियों में सपाट रंग का प्रयोग किया जाता है, किंतु वे सांकेतिक आधार पर हैं, जिसके साथ ही अलंकारिकता या कलात्मक योजना पर आधारित हैं। सतवां है मुद्राएँ। मुद्राओं को हम भाव छवि भी कह सकते हैं। भारतीय कलाओं में मुद्राओं का आधार भरत मुनि द्वारा रचित नाट्यशास्त्र तथा अजंता शैली की मानव आकृतियाँ तो अपनी भावपूर्ण नृत्य मुद्राओं के कारण जगत प्रसिद्ध हैं। मुद्राओं के द्वारा अनेक भाव सफलता में दर्शाए गए, जैसे ध्यान, उपदेश, क्षमा, त्याग, तपस्या, वीरता, क्रोध, विरह आदि। कलाकारों के नाम। कलाकारों के नाम। प्राचीन कलाकारों ने अपनी चित्रों में नाम अंकित नहीं किए, किंतु राजस्थानी चित्र शैली में कहीं कहीं कलाकार द्वारा नाम अंकित मिलता है। मुगल काल में चित्रकारों के द्वारा चित्रों पर नाम लिखने की प्रथा प्रचलित हुई। कला अध्ययन के स्रोत। भारतीय चित्रकला के अध्ययन स्रोत निम्नलिखित श्रेणियों में विभक्त किए जा सकते हैं। ऐतिहासिक ग्रंथ में देख लीजिए, हिस्टोरिकल बुक में राजा महाराजाओं के राज्यकाल में घटित घटनाओं पर आधारित कला का प्रमाण ऐतिहासिक ग्रंथों से मिलता है। धार्मिक ग्रंथ से देख लीजिए, धार्मिक ग्रंथों में जैसे वेद, पुराण, रामायण, महाभारत, उपनिषदों, ललित विस्तार, बौद्ध ग्रंथ, थेरा थेरी पर आधारित कला का प्रमाण मिलता है। शिलालेखों पर प्राचीन शिलालेखों से कला, धर्म एवं स्थापत्य कला का प्रमाण मिलता है, जैसे अजंता के शिलालेख, बादामी बाग सांची का शिलालेख, चार सौ अभिलेखों में कला का प्रमाण मिलता है। प्राचीन खंडहरों के द्वारा प्राचीन भारतीय सॉरी प्राचीन धार्मिक स्थल जैसे एलिफेंटा, अजंता, एलोरा, सारनाथ, सांची आदि जगहों में कलाकृतियों के विषय में प्रमाण मिले हैं। मोहरें तथा मुद्राएँ। सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त मोहरों पर अंकित पशु आकृतियों से मोहरों की कला का प्रमाण मिलता है। इसी प्रकार मुगलकालीन एवं मौर्यकालीन से प्राप्त मुद्राओं में कला का प्रमाण मिलता है। यात्रियों का वृत्तांत। विदेशी यात्रियों ने भारतीय कला के बारे में विवरण दिया है, जैसे मेगस्थनीज ने चंद्रगुप्त मौर्य, फाह्यान ने चंद्रगुप्त विक्रमादित्य तथा बौद्ध इतिहासकार लामा तारानाथ ने भारत के बौद्ध स्थलों का भ्रमण किया और भारत की कला के बारे में पर्याप्त विवरण दिए हैं। आत्मकथाएँ, ऑटोबायोग्राफी। मुगल बादशाह कला प्रेमी शासक थे। उन्होंने अपनी आत्मकथाएँ जैसे बाबर की बाक़ियात ए बाबरी तथा जहांगीर की आत्मकथा तुज़के जहांगीरी, अबुल फजल ने आईने अकबरी में अकबर कालीन चित्रकला संबंधित संपूर्ण ज्ञान प्राप्त हो जाता है। भारतीय चित्रकला का इतिहास में उल्लेख। भारतीय चित्रकला का प्राचीन स्रोत उल्लेख निम्नलिखित पुस्तकों में मिलता है। विष्णु धर्मोत्तर पुराण। विष्णु धर्मोत्तर पुराण के लेखक मार्कंडेय मुनि ने छवीं शताब्दी में गुप्त काल में लिखा है। इसमें पॉइंट वाइज देख लीजिए। इसमें संगीत, नृत्य, छंद शास्त्र, व्याकरण, वास्तु, मूर्ति, चित्रकला तथा ललित कला जैसे नृत्य, संगीत, कला के घनिष्ठ संबंध पर बल दिया गया है। इसका प्रथम अंग्रेजी अनुवाद डॉक्टर स्टेला क्रेमरिस ने अंग्रेजी में किया। द्वितीय अंग्रेजी अनुवाद डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी, इसके बाद तीसरा व चौथा शिवराज मूर्ति एवं प्रियबाला शाह ने किया। विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चित्रकला का विवेचन अध्याय पैंतीस से तैंतालीस तक चित्रसूत्र नाम से नौ अध्यायों में विभक्त है। चित्रसूत्र चित्रसूत्र के लेखक नारायण मुनि थे। चित्रसूत्र नौ पैंतीस से तैंतालीस अध्यायों में विभक्त है। चित्रसूत्र के अनुसार नारायण मुनि ने विश्वकर्मा को चित्रकला सिखाई, जिससे विश्वकर्मा ने सृष्टि का चित्र बनाया और नारायण मुनि ने लोक मंगल के लिए चित्रसूत्र की रचना की। चित्रसूत्र में निम्नलिखित बातों का उल्लेख किया गया है। चित्रसूत्र में पंचमूल रंगों का उल्लेख किया गया है, जैसे लाल, पीला, नीला, काला, सफ़ेद। चित्रसूत्र में चार प्रकार के चित्रों का उल्लेख किया गया है, जैसे पहला सत्य चित्र, दूसरा वैणिक चित्र, तीसरा नागर चित्र, चौथा मिश्र चित्र। चित्र सूत्र में नौ रसों का उल्लेख किया गया है। चित्र सूत्र में पाँच प्रकार के पुरुषों का उल्लेख किया गया है। पहला हंस, दूसरा भद्र, तीसरा रुचक, चौथा सशक्त, पांचवा मालव्य। चित्र सूत्र में पाँच प्रकार के नेत्र बताए गए हैं। चपलाकृति मतलब धनुषाकार, उत्पल पत्रभा मतलब नील कमल के समान, मत्सोदरा मीन के समान, चौथा है पद्म पत्र निभा अर्थात कमल पंखुड़ी के समान। पांचवा है समाकृति अर्थात गोलाकार। चित्र सूत्र में पांच प्रकार के केशों का उल्लेख है, जैसे पहला कुंदक केश, दूसरा दक्षिणावर्त, तीसरा तरंग, चौथा वारिधारा, पांचवा जुटसर। दूसरा है चित्र लक्षण। चित्र लक्षण की रचना नग्नजीत या अभयजीत ने छवीं से सातवीं शताब्दी में किया। इस पुस्तक पुस्तक की एक प्रति का अनुवाद तिब्बती भाषा में किया गया है और यही प्रति आज मूल रूप से प्राप्त है।